हेलो गाइस तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं Motorola Edge thirty Ultra versus OnePlus ten T five G के बारे में। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतना लेट कंपैरिजन क्यों बना रहा हूँ, जबकि ये फ़ोन तो कब के लॉन्च हो चुके हैं। इतना लेट इसलिए हुआ गाइस क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल रहा था। मैं एकदम अभ्यासु लड़का हूँ, ऐसा मुझे लगता है, मेरे घर वालों को लगता है। खैर ये बातें छोड़ते हैं, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो आज हम कंपेयर करने वाले हैं Motorola Edge thirty Ultra versus OnePlus ten T five G. तो दोनों के बॉक्स में हमें मस्त माल मिलता है। तो जो बॉक्स है हमारा, तो दोनों के बॉक्स में हमें phone, charger, cable, SIM ejector tool और प्रॉपर्टी पेपर्स मिल जाते हैं। दोनों के बॉक्स में हमें काफ़ी अच्छा वाला माल दिया है, कोई कटौती की नहीं है दोनों ने। बिल्ट एंड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। जो मोटोरोला में है वो मेटल फ्रेम से और वन प्लस में प्लास्टिक फ्रेम से। वन प्लस ने प्लास्टिक फ्रेम्स इसलिए दिए क्योंकि वन प्लस ने जो गेमिंग मतलब नेटवर्क की जो स्पीड है ना वो अच्छी आनी चाहिए ना, तो उसके लिए एंटेनाज है ना वो ज़्यादा दिए हैं, इसलिए उन्हें प्लास्टिक फ्रेम्स देने पड़े। बाकी दोनों के ग्लास है, पीछे की ग्लास वो गोरिल्ला ग्लास फाइव से प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड है और फ्रंट भी गोरिल्ला ग्लास फाइव से प्रोटेक्टेड है। तो मतलब दोनों में हमें अच्छी वाली बिल्ट एंड क्वालिटी मिल जाती है। तो चलिए अब हम बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो जो हमें मोटोरोला में डिस्प्ले मिलता है वो है 6.7 इंच का full H D plus P OLED display मिलता है, जो कि 144 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। H D R ten plus का सपोर्ट है। इसमें हमें 360 हर्ट्ज़ का सैम्पलिंग रेट मिलता है और 1300 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है। और ये डिस्प्ले जो है वो कर्व डिस्प्ले है, मतलब जो ज़्यादा प्रीमियम लगता है। और जो वन प्लस में हमें मिलता है वो है 6.7 इंच वाला, हाँ 6.7 इंच वाला full H D plus AMOLED display मिलता है हमें। 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, H D R ten plus का सपोर्ट है, 360 हर्ट्ज़ टच सैम्पलिंग रेट है। लेकिन गेमिंग के वक्त ये ना हार्डवेयर बेस 720 हर्ट्ज़ तक चला जाता है और इसमें 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, मतलब इतनी ज़्यादा पीक ब्राइटनेस देने की क्या ज़रूरत थी वन प्लस।
आजकल की जो आईफोन है सिक्स सिक्सटीन हंड्रेड नहीं टू थाउजेंड निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आ रहा है और तुम नाइन फिफ्टी निट्स दे रहे हो, क्या लॉजिक बनता है? और ये डिस्प्ले ऊपर से फ्लैट है, मतलब डिस्प्ले में कटौती ज़्यादा की है। तो मोटोरोला क्या क्या एडवांटेज लेके जाता है, वो पहली बात है ये कर्व डिस्प्ले है। यहाँ पे हमें 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है और ये पी ओलेड डिस्प्ले है, मतलब पी ओलेड वो प्लास्टिक का होता है इवन दो, लेकिन वो ज़्यादा ड्यूरेबल होता है। बस यही डिफरेंस है हम दोनों के डिस्प्ले में। चलिए बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में। दोनों में हमें एक ही प्रोसेसर मिलता है, सबसे पावरफुल, अब तक का सबसे ज़्यादा स्टेबल चिपसेट क्वालकॉम की तरफ से, जिसका नाम है स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन वन, जो कि 4 नैनोमीटर के टी एस एम सी के फैब्रिकेशन पे बेस्ड है। इसलिए ये प्रोसेस प्रोसेसर हीट नहीं होता। अगर पहले ही क्वालकॉम है ना जो टी एस एम सी की टेक्नोलॉजी यूज़ कर लेता ना, तो ना वहाँ पे काफ़ी अच्छी बात होने वाली थी। तो चलिए बात करते हैं हम बैटरी एंड चार्जिंग के बारे में। तो वन प्लस में हमें 150 वॉट की चार्जिंग मिलती है और जो मोटोरोला है उसमें हमें 125 वॉट की चार्जिंग मिलती है। वन प्लस में हमें 4800 एम एच की बैटरी मिलती है और मोटोरोला में हमें 4610 एम एच की बैटरी मिलती है। मोटोरोला ने यहाँ पे अच्छा काम किया है, लेकिन वन प्लस में वन प्लस ने तो बाजी ही मार दी, क्योंकि वन प्लस के जो फ़ोन है वो बैटरी बैकअप तो इतना अच्छा वाला निकाल के दे रहा था कि क्या बताऊँ मैं आपको। और ऊपर से 150 वाट के वाट की चार्जिंग, मतलब वो कैसा हो गया, सोने पे सुहागा, ऐसा वन प्लस ने किया है। तो वन प्लस ने मेरा दिल खुश कर दिया है ऐसे फीचर्स देके। बाकी दोनों में हमें L P D D R five RAM मिलती है, U F U F S three point one की स्टोरेज मिलती है, जिसकी रीड और राइट स्पीड अच्छी है और आपकी मल्टीटास्किंग भी अच्छे से हो जाएंगी। तो हमें सॉफ्टवेयर के बारे में सॉफ्टवेयर के बारे में बात करते हैं तो मोटोरोला में हमें माई you x मिलता है, जिसमें हमें एंड्रॉयड ट्वेल्व मिलता है और वन प्लस में हमें ऑक्सीजन ओ एस ट्वेल्व मिलता है, उसमें भी हमें एंड्रॉयड ट्वेल्व मिलता है। दोनों में दोनों में हमें तीन साल के मेजर एंड्रॉयड अपडेट्स देने का वादा किया है और चार साल के सिक्योरिटी पैचेस। मुझे ना ज़्यादा विश्वास वन प्लस पे है, क्योंकि वन प्लस पूरे के पूरे प्रॉमिस प्रॉमिस्ड अपडेट देता है, लेकिन वन प्लस ये अपना मोटोरोला नहीं देता, ऐसा मेरा कहना है, क्योंकि पिछले जो फ़ोन है ना उसमें दिया नहीं था इन्होंने। चलिए बात करते हैं कैमरा के बारे में। मोटोरोला में हमें मिलता है 200 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जिसमें ओ I S का सपोर्ट है।
और जो वन प्लस है उसमें 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा आता है। इसमें I M X seven sixty six का सेंसर आता है। तो जो 200 मेगापिक्सल का मोटोरोला का सेंसर है और 50 मेगापिक्सल का वन प्लस का सेंसर है, तो इसमें बस एक ही डिफरेंस है कि ये जो 200 मेगापिक्सल का सैमसंग का है और 50 मेगापिक्सल का सोनी का है, सॉरी और एक डिफरेंस है। तो ये जो 200 मेगापिक्सल का सेंसर है, ये जब आप फ़ोटोज़ खींचते हो तो ये ज़्यादा डिटेल प्रोड्यूस करता है आपकी जो पिक्चर्स ली होती है। बाकी दोनों में हमें 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है, दोनों में नहीं, मोटोरोला में। और वन प्लस ने तो क्या ही काम किया है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड दिया है। आज के ज़माने में जस्टिफाइड नहीं होता ये। और जो 50 मेगापिक्सल का मोटोरोला का कैमरा है उसमें 114 डिग्री फील्ड ऑफ व्यू है और जो वन प्लस का है उसमें 119 डिग्री फील्ड ऑफ व्यू है। मतलब वन प्लस का थोड़ा ज़्यादा वाइड है कैमरा सेंसर। बाकी extra twelve x twelve telephoto मिलता है हमें मोटोरोला में, जो एक पोर्ट्रेट लेने के लिए अच्छी इमेज कैप्चर करने के लिए दिया है। और यहाँ पे वन प्लस ने हमें टेलीफोटो छोड़ के हमें द लेजेंडरी सेंसर मिलता है, जिसका नाम है टू मेगापिक्सल मैक्रो। तालियाँ होनी चाहिए। बाकी मोटोरोला ने रेजोल्यूशन में तो बहुत अच्छा काम किया है और एक जगह अच्छा काम किया है सेल्फी में। 60 मेगापिक्सल की सेल्फी दी गई है। 60 मेगापिक्सल। Motorola edge थर्टी जो था ना, उस ये वर्ल्ड का पहला फ़ोन था जिसमें हमें 60 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती थी और 16 मेगापिक्सल की, 16 मेगापिक्सल की सेल्फी हमें मोटोरोला नहीं वन प्लस प्रोवाइड कर रहा है। मतलब यहाँ पे थोड़ी सी कटौती की गई है। बाकी जो मोटोरोला वीडियो रिकॉर्ड करता है वो है four K thirty F P S front camera से और एट के अल्ट्रा एच डी वो भी thirty F P S max rear camera से। मतलब मोटोरोला ने बाजी मार दी। और जो वन प्लस है उसने ten eighty P video record कर पाता है थर्टी एफ पी एस पर फ्रंट कैमरा से। मतलब यहाँ पे भी काफ़ी घटिया काम हमने हमने नहीं वन प्लस ने किया है। बाकी four K sixty F F P S max video record कर पाओगे आप वन प्लस के रेयर कैमरा से। दोनों की कनेक्टिविटी के बारे में बात करते हैं। मोटोरोला में हमें मिलते हैं thirteen five G bands, one plus में हमें इलेवन फाइव जी बैंड्स मिलते हैं। बाकी जो वाईफाई सिक्स ई मिलता है हमें मोटोरोला में और वाईफाई सिक्स मिलता है हमें वन प्लस में। ब्लूटूथ 5.2 मिलता है हमें मोटोरोला में, ब्लूटूथ 5.3 मिलता है हमें वन प्लस में। एनएफसी भी दोनों में मिलती है, डुअल फोर जी वोल्टी भी दोनों में मिल जाता है। तो दोनों ने अच्छा काम किया है। तो एडवांटेज कौन कौन लेके जाता है? मोटरो, पहली बात मोटोरोला थर्टीन बैंड्स लेके जाता है और वाईफाई सिक्स ई मिलता है हमें और वन प्लस में हमें ब्लूटूथ 5.3 मिलता है। मतलब दो पॉइंट्स मोटोरोला को मिलता है कनेक्टिविटी में और वन प्लस को एक पॉइंट्स। इन्होंने एक ही अपग्रेड दिया है। चलिए बात करते हैं स्पीकर्स के बारे में। तो वन प्लस में हमें स्पीकर मिलते हैं डुअल स्टीरियो स्पीकर्स जो कि डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट करते हैं और वन प्लस में हमें सॉरी मोटोरोला में हमें मिलते हैं डुअल स्टीरियो स्पीकर्स, ये भी डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट करते हैं। जो हैप्टिक्स है हमें डुअल एक्स एक्सिस हैप्टिक्स मिलते हैं हमें वन प्लस में और dual X axis linear motor के साथ हैप्टिक्स मिलते हैं हमें वन प्लस में। जो लीनियर एक्स एक्सिस हैप्टिक्स है वो हमें मोटोरोला में मिलते हैं। तो यहाँ पे जो अच्छा काम किया है वो वन प्लस ने किया है हैप्टिक्स के मामले में। प्राइस के बारे में बात कर ले, वो ही मेन पॉइंट होता है। जो मोटोरोला की प्राइस है एट वन ट्वेंटी एट के लिए वो है fifty nine thousand triple nine और एक ही वेरिएंट आता है मोटोरोला में एट वन ट्वेंटी एट। जो वन प्लस में तीन वेरिएंट्स आते हैं, जो एट वन ट्वेंटी एट की वेरिएंट के लिए प्राइस है forty nine thousand triple nine है और twelve two fifty six variant के लिए प्राइस है fifty four thousand triple nine और sixteen two fifty six variant के लिए प्राइस है fifty five thousand triple nine. तो वन प्लस ने यहाँ पे अच्छा काम किया है रैम रोम के बा, बारे में। तो आपको अच्छा वाला काम करना है, हमारे चैनल को बड़ा बनाना है। वैसे तो बड़ा बनाने का काम मेरा ही है, तो आपको कंट्रीब्यूट तो करना ही होगा। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस लाल कलर का नीचे सब्सक्राइब बटन होगा तो उसे दबा दो और हमारे चैनल को जल्दी से आगे से आगे पहुंचा दो, टॉप पर लेके जाओ। फ़िलहाल में फ़िलहाल के लिए बाय गाइस।